Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ। मानसिक स्वास्थ्य सबके लिए मैं आज हम स्ट्रेस और स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए क्या-क्या करना चाहिए इसके बारे में बात करेंगे। हमारी बिजी लाइफ में, हमारे डिमांडिंग लाइफ में इतने एक्सपेक्टेशंस हमको लाइफ से होते हैं, हमारे सिचुएशंस से होते हैं कि हर चीज़ का हमको स्ट्रेस होता है। तो एक्चुअली स्ट्रेस है क्या? स्ट्रेस यानी हमारे ब्रेन और हमारी बॉडी का अनहेल्दी रिएक्शन टुवर्ड्स सिचुएशन, यानी परिस्थिति के तरफ अनहेल्दी रिस्पॉन्स और रिएक्शन। अब स्ट्रेस हर चीज़ में हमको होता है और हर चीज़ हमारे जो सामने आती है वो चैलेंज बनकर आती है। हमें फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होते हैं, जॉब इनसिक्योरिटीज़ हो सकती है, फैमिलियल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, पैसों से लेकर आर्थिक कुछ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, या हमारे रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। और ये सब चीज़ें हमारे जीवन में स्ट्रेस, Tension निर्माण करने के लिए जिम्मेदार है। और इसकी वजह से क्या होता है कि इसका जो असर है ये हमारी बॉडी पे, हमारे माइंड पे हो जाता है। सबसे ज़्यादा स्ट्रेस की वजह से प्रॉब्लम होता है हमारी नींद में और हमारे शरीर में कुछ एसिडिटी होना, इंडाइजेशन होना, यानी हमारी जो पचन संस्था है बॉडी की वो डिस्टर्ब हो जाना, ये हमको देखा गया है। तो नींद में यानी डिस्टर्ब रहती है नींद, या फिर नींद आती नहीं है, देर से आती है या जल्दी खुल जाती है, ऐसे अलग-अलग चीज़ें हमको दिखने को मिलती है। इसके साथ ही शरीर में दर्द होना या वीकनेस लगना, इंटरेस्ट नहीं आना, हेडेक काफ़ी लोगों को दिन महीनों महीने चलते रहता है, उनको समझ में ही नहीं आता है कि ये हेडेक Tension की वजह से हो रहा है। अब ये जो सब स्ट्रेस हो रहा है इसके लिए हम हमारी तरफ से क्या कर सकते हैं जिससे हमारा स्ट्रेस कम हो या फिर नहीं हो। सबसे पहले हमें हमारा स्ट्रेस पहचानना चाहिए कि हमें स्ट्रेस किस वजह से हो रहा है। काफ़ी लोग मेरे पास आते हैं, उन्हें ये पता ही नहीं होता है कि ये उनके ज़िंदगी में Tension क्रिएट कर रहा है।
वो मुझे ही बोलते हैं कि नहीं ये तो चलते ही रहता है ज़िंदगी में, इसका क्या Tension लेना। लेकिन जब मैं उनसे बात करती हूँ, खुल के बात करती हूँ, तब उन्हें कहीं तो लगने लगता है कि नहीं ये ही कारण कारण है जिससे मुझे स्ट्रेस हो रहा है। तो हमारे स्ट्रेस को हमने पहचानना है और ये पर्टिकुलर चीज़ हमको स्ट्रेस दे रही है, ये पहले एक्सेप्ट करना है, ये मान्य करना पड़ेगा कि हमको ये चीज़ तकलीफ़ दे रहा है। और फिर ये दोनों करने के बाद फिर हम एनालाइज कर सकते हैं, यानी उसके बारे में सोच सकते हैं, उसके कारण ढूंढ सकते हैं कि हमें ये चीज़ क्यों Tension दे रही है। अब जॉब में अगर बॉस से झगड़ा हो गया तो ये चीज़ कहीं ना कहीं आपको Tension दे रही है और उसकी वजह से प्रॉब्लम्स हो रहे हैं। लेकिन आपको ऐसा लगता है कि नहीं ये क्या प्रॉब्लम देने वाली बात है, ये तो रोज़ का है, कहीं ना कहीं हर एक से कुछ ना कुछ कहा सुनी हो ही जाती है। लेकिन back of mind, subconscious level पे आपका आपको उस चीज़ का इम्पैक्ट हुआ है और इसने स्ट्रेस क्रिएट किया है। तो अब इसको हमने एनालाइज करना चाहिए कि ये जो हुआ है ये क्यों हुआ है। झगड़ा हुआ इसलिए स्ट्रेस हुआ, तो झगड़ा ही क्यों हुआ? अगर हम झगड़ा अवॉइड करते तो ये प्रॉब्लम होता नहीं। तो फिर इसका ऑल्टरनेटिव हम क्या कर सकते थे कि हम बात कर सकते थे, शांति से बैठ के हम प्रॉब्लम सुलझा सकते थे, <coughs> या फिर किसी थर्ड पर्सन को इन्वॉल्व करते ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते थे। ऐसे अलग अलग ऑल्टरनेटिव्स थे, लेकिन हमने नहीं किया। तो ये ऑल्टरनेटिव्स करके इसमें से हमने चॉइस करना चाहिए कि इसमें से कौन सा ऑल्टरनेटिव हमारे लिए बेहतरीन है और उसके हिसाब से फिर हमने काम करना चाहिए। अब ये होने के बाद हमने जो Tension आया है, स्ट्रेस आया है किसी चीज़ का, वो हमने समझ लेना चाहिए, यानी उसको समझ लेना चाहिए और उसको रिफ्रेम करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के तौर पे अगर बेटा घर स्कूल गया है, छः बजे का उसका टाइम है घर वापस आने का, लेकिन वो सात बज गए फिर भी घर आया नहीं है, तो मम्मी को Tension आता है, स्ट्रेस आता है कि अरे बेटा घर पे क्यों नहीं आया है। अब मम्मी क्या करती है, सोचने लगती है कि बेटा घर में क्यों नहीं आया। उसके मन में पहला ये जो थॉट आता है कि उसे कुछ हो नहीं गया हो तो कुछ हो गया है क्या, कुछ कहीं कम कम ज़्यादा तो नहीं हो गया उसकी जान को, तो ये थॉट पहले उसके मन में आता है। तो उससे बेटर उसने ये सोचना चाहिए कि उसमें और भी चीज़ें हैं जो हो सकती है। उसने स्कूल में एक्स्ट्रा क्लास हो सकता है, वो कहीं खेलने के लिए फ्रेंड के यहाँ जा सकता है, कहीं गप्पे मारने के लिए फ्रेंड के साथ खड़ा हो सकता है, ये भी चीज़ें हो सकती है। लेकिन हम ये सोचते ही नहीं हैं। तो हमको रीफ्रेम करना चाहिए, हमारा थॉट प्रोसेस हमको रीअरेंज करना चाहिए जिससे हमें ये स्ट्रेस ना आए।
इसके बाद टाइम मैनेजमेंट यानी वक्त को हमको मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादातर स्ट्रेस, मैक्सिमम स्ट्रेस यही प्रॉब्लम की वजह से लोगों को आता है, लेकिन लोग समझते नहीं हैं। अगर हम चीज़ें, हमारी लाइफ की चीज़ें टाइम टू टाइम करें तो हमें स्ट्रेस नहीं आएगा या कम आएगा। हमारे को अगर एक पर्टिकुलर चीज़ करनी है और वो अगर हमने वो टाइम पे कर ली तो बात ख़त्म। लेकिन हम क्या करते हैं, वो चीज़ तब करते नहीं हैं और वो फिर बाद में करने से हमको tension हो जाती है। उसके साथ प्रोकास्टिनेशन यानी आज की चीज़ कल पे डालना। अगर हमको आज पर्टिकुलर फॉर्म भरना है, दो ही दिन बचे हैं और हम क्या करते हैं कि आज नहीं कल भरूंगा या भरूंगी, उसमें क्या हो जाता है कि आज का दिन तो टाइम पास में निकल जाता है और कल कुछ और प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है और फॉर्म भरना नहीं होता या फिर लेट हो जाता है। तो उसमें क्या होता है कि tension होता है। अब अगर हम ये पहले दिन कर लेते जिस दिन हम टाइम पास कर रहे थे तो हमारा प्रॉब्लम स्ट्रेस में बदलता ही नहीं, लेकिन हमने ये किया नहीं, उसकी वजह से हमको स्ट्रेस आ गया। तो ये प्रोकास्टिनेशन जो है, आज की चीज़ कल पर डालना, ये हमने बंद करना चाहिए। उसके साथ लोगों से मिलजुल करना, जिसको हम सोशलाइजेशन कहते हैं, या फिर लोगों के साथ बाहर आउटिंग्स के लिए जाना, पिकनिक्स के लिए जाना, इससे हमारे एक दूसरे से हमको आ, कुछ नई नई चीज़ें सीखने को मिलती है, उनसे बात करने का मौका मिलता है, हमारा आ, जो थॉट प्रोसेस है वो डाइवर्ट हो जाता है और आ, उसकी वजह से हमको स्ट्रे-, हमारा स्ट्रेस कम हो जाता है। हमारे लाइफ में ऐसा कोई ना कोई हर एक के लाइफ में होता है जिससे हम खुल के बात कर सकते हैं, हमारे प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। तो ऐसे लोगों से हमारे प्रॉब्लम शेयर करने चाहिए, उनको हमारे स्ट्रेस जो भी है वो बताने चाहिए ताकि उस पर हमको सॉल्यूशंस मिले। Regular exercise, regular diet, regular sleep pattern, ये भी स्ट्रेस कम करने के लिए बहुत ज़रूरी है। मैं पूरी तरह इस बात से प्रेजेंट हूँ या मैं समझती हूँ कि आजकल के लाइफ में, बिजी लाइफ में रेगुलर खाना, रेगुलर काम करना, रेगुलर नींद, ये पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन उसमें से हमने देखना चाहिए कि मैक्सिमम हम कितना खुद के लिए कर सकते हैं। और उसके साथ हमें जो चीज़ें अच्छी लगती है, जो हम चाहते हैं कि हम करें, जैसे कि म्यूज़िक अगर हमको अच्छा लगता है या आउटिंग पे जाना अच्छा लगता है, ट्रेकिंग पे जाना अच्छा लगता है, या फिर म्यूज़िक डांस अच्छा लगता है, पेंटिंग अच्छा लगता है, उसके लिए हम एटलीस्ट हफ्ते में एक दिन निकालें, कुछ घंटे निकालें, ताकि हमारा स्ट्रेस उस वजह से कम हो, हमें प्लेजर उसमें से मिले।
तो ये कुछ चीज़ें थी जिससे हम हमारा स्ट्रेस कम कर सकते हैं। अगर ये करने के बाद भी आपको ऐसा लगता है कि नहीं, मुझे मेरा स्ट्रेस जितना कम होना चाहिए उतना हुआ नहीं है या कुछ और मुझे तकलीफ़ शुरू हो रही है स्ट्रेस की वजह से, तो आपने ज़रूर साइकेट्रिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए ताकि हमारे प्रॉब्लम्स ना बढ़े और वक्त रहते ही वो प्रॉब्लम्स कंट्रोल में आ जाए। साइकेट्रिस्ट अगर ज़रूरत पड़े तीव्रता के हिसाब से मेडिसिन्स प्रिस्क्राइब करते हैं या फिर कुछ साइकोथेरेपी या काउंसलिंग सेशंस भी देते हैं, उससे आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। इसके बारे में अगर आपको और जानकारी चाहिए हो तो आप हमारे Kelkar Tulankar psychiatry nursing home के कॉन्टैक्ट नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine five zero three three zero nine six one nine. नमस्ते।